नमस्कार, मैं हूं ऋचा शर्मा और आप देख रहे हैं Bharat Live. Bihar में कई घोटाले हुए हैं, लेकिन इस वक्त मैं जिस घोटाले की बात कर रही हूं उसके सुनकर आपके रूह कांप जाएंगे, आप दांतों तले उंगलियां दबा लीजिएगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कोरोना घोटाले की। सबसे बड़ा घोटाला है कोरोना घोटाला। हम यूं ही नहीं कह रहे हैं, जिस तरह से हमारे पास आंकड़े सामने आए हैं, जो कोरोना पॉजिटिव मरीज पाया जाता है, दो दिन के बाद उसे निगेटिव करार दिया जाता है। एम्स जिसको पॉजिटिव बोलता है, आरएमआरआई और एनएमसीएच उसे निगेटिव बताती है। आखिर विश्वास करे तो किस पे करे? घोटाला कौन कर रहा है? स्वास्थ्य विभाग की बात करें तो स्वास्थ्य विभाग के मुखिया मंगल पांडे का डाटा कुछ और कहता है, स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार का डेटा कुछ और कहता है। आखिर इन दोनों में विश्वास किया जाए तो किन डेटों पे किया जाए? आखिर किसका डेटा सटीक है, क्या सत्यता है? डेटा की बात हुई तो मैं ये भी बता दूं कि वेबसाइट मैंने देखा, वहां पे 94 ही कोरोना पॉजिटिव मरीज बताए जा रहे हैं। या कि यहाँ इसका मतलब है कि वहां भी वो उस बात की सत्यता नहीं है, स्पष्टीकरण नहीं है। तो घोटाला कौन कर रहा है, जिम्मेदार कौन है, सबसे बड़ा सवाल यही है। स्वास्थ्य विभाग की को बोले इसका जिम्मेदार, या फिर मंगल पांडे जी को बोले, या फिर Bihar के सीएम और Bihar के मुखिया नीतीश कुमार जी को, क्योंकि कोई ना कोई तो इसके लिए जिम्मेदार है। अगर जिम्मेदार नहीं होता तो इतनी बड़ी चूक कैसे हो जाती? जहां टेस्ट किट की बात की जा रही थी कि हमारे पास टेस्ट किट नहीं है, इसको लेकर फजीहत भी हो रही थी कि हमारे पास टेस्ट किट नहीं है तो कैसे पता कर पाएंगे कौन पॉजिटिव है कौन निगेटिव है। टेस्ट किट भी हमें मिलता है, उसके बाद जब टेस्ट किट हमारे पास आ जाता है, लगातार चेकिंग की बात होती है कि टेस्टिंग काफ़ी अच्छी संख्या में Bihar में हो रहा है, उसके बाद भी रिपोर्ट जो है वो निगेटिव आती है, जो लोग पॉजिटिव पहले ही करार दिए जा चुके हैं। विश्वास करें तो किस पे करें? नीतीश कुमार जी लगातार कर रहे हैं कि Bihar सरकार इस पर अलर्ट मोड में है, तेजस्वी भी लगातार उन पे पलटवार कर रहे हैं, हमला कर रहे हैं, लेकिन उस पर बचते नजर आ रहे हैं। Bihar सरकार की तरफ से कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया जाता है, कोई स्पष्ट बयान जारी नहीं किया जा सकता है। तो इंसान विश-, अगर विश्वास करे तो किस पे करे? जनता ये जानना चाहती है कि आंकड़ों के साथ खिलवाड़ क्यों हो रहा है, स्वास्थ्य विभाग गलत क्यों बोल रहा है, वो आंकड़े गलत क्यों है कि जो जिसको पॉजिटिव करा दिया जाता है दो दिन बाद वो निगेटिव हो जाता है। मंगल पांडे जी क्यों खामोश है? क्योंकि मंगल पांडे जी से हमने बात करने की कोशिश की, लगातार उनको कॉल किया गया, वो मना ही कर रहे हैं, वो कुछ बोलने से बच रहे हैं। अगर गलत नहीं है तो बच क्यों रहे हैं? आखिर सच्चाई बाहर क्यों नहीं आ रही है? जिन दावों की बात की जा रही है वो दावों की हकीकत अलग क्यों दिख रही है? जिम्मेदार कौन है, सवाल लगातार है। और क्या इसके पीछे घोटाला किया जा रहा है, ये भी सवाल हम आपसे करेंगे। और सवाल करने का हमारा हक इसलिए है क्योंकि जो आंकड़े कह रहे हैं वो बिल्कुल अलग है। बहरहाल आपको इस मुद्दे पर क्या कुछ कहना है हमें जरूर बताएं। देश और दुनिया की तबा-, तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहें Bharat Live के साथ, देखते रहें Bharat Live. नमस्कार।